वो है देश वास्यों की सेवा शक्ति वास्तों में इस महामारी के समय हम भारत वास्यों ने ये दिखा दिया है कि सेवा और त्याग का हमारा विचार केवल हमारा आदर्श नहीं है बलकि भारत की जीवन पद्धती है और हमारी यहां तो कहा गया है सेवा पर्मो धर्मह सेवा स्वयम में सूख है सेवा में ही संतोष है आपने देखा होगा कि दूसरों की सेवा में लगे व्यक्ति के जीवन में कोई डिप्रेशन या तनाव कभी नहीं दिखता उसके जीवन में जीवन को लेकर उसके नजरिय में भरपूर आत्मविश्वास सकारक्त वक्ता और जीवन्तता प्रतिपल नजर आती है साथियों हमारे डॉक्टर्स नर्सिंग स्टाफ सफाय कर्मी पूलीस कर्मी मिडिया के साथी यह सब जो सेवा कर रहे हैं उसकी चर्चा मैंने कई बार की है मन की बात में भी मैंने उसके जिक्र किया है सेवा में अपना सब कुछ समर्पित कर देने वाले लोगों के संख्या अंगिनत है ऐसे ही एक सज्जन है तमिलनाडू के सी मोहन सी मोहन जी मदुरे में एक सलून चलाते हैं अपनी महनत की कमाई से इन्हों ने अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए पांच लाख रुपे बचाये थे लेकिन इन्हों ने ये पूरी राशी इस समय जरुरत मंदों गरीबों की सेवा के लिए खर्च कर दी इसी तरह अगर तला मैं ठेला चला कर जीवनियापन करने वाले गौतम दास जी अपनी रोज मरा की कमाई की बच्चत में से हर रोज दाल चावल खरिद कर जरुरत मंदों को खाना खिला रहे हैं पंजाब के पठान कोट से भी एक ऐसा ही उधारन मुझे पता चला यहां दिव्यांग भायराजु ने दूसरों की मदद से जोड़ी गई चोटी सी पुझी से तीन हजार से अधिक मास्क बनवा कर लोगों में भांटे भायराजु ने इस मुश्किल समय में करीब सो परिवारों के लिए खाने का राशन भी जुटाया देश के सभी इलाकों से विमेंस सल्फ हेल्फ गुरुप के परिश्नम की भी अंगिनत कहानियां इन दिनों हमारे सामने आ रही है गावों में छोटे कस्पों में हमारी बहने बेटियां हर दीन हजारों के संख्या में मास्क बना रही है तमाम सामाजिक समस्ताय भी इस काम में इनका सयोग कर रही है साध्यों ऐसे कितने ही उधारान हर दिन दिखाई और सुनाई पट रहे हैं कितने ही लोग खुद भी मुझे नमो एप और अन्यमाध्यमों के जरिये अपने प्रयासों के बारे में बता रहे हैं कई बार समय की कमी के चलते मैं बहुत से लोगों का, बहुत से संगठनों का, बहुत सी संथाओं का नाम नहीं ले पाता हूँ। सेवा भाव से लोगों की मदद कर रहे, ऐसे सभी लोगों की मैं प्रसंसा करता हूँ, उनका आदर करता हूँ, उनका तहे दिल से अभेनंदन करता हूँ. मेरे पैरे देशवासियों, एक और बात जो मेरे मन को छू गई है, वो है संकट की इस घड़ी में इनोवेशन, तमाम देशवासी गावों से लेकर शहरों तक, हमारे छोटे व्यपारियों से लेकर स्टार्ट अप तक, हमारी लैप्स कोरोना के खिलाब लडाई में नए-नए तरीके इजाद कर रहे हैं, नए-नए इनोवेशन कर रहे हैं, जैसे नासिक के राजेंद्र आदव का उधार बहुत दिल्चस्प है, राजेंद्र जी नासिक में सतना गाउं के किसान है, अपने गाउं को कोरोना संक्रमन से बचाने के लिए हैं, उन्होंने अपने ट्रेक् मिडिया में कई तस्वीरे देख रहा था कई दुकानदारों ने दोगज की दूरी के लिए दुकान में बड़े पाइप्लाइन लगा लिए हैं जिसमें एक छोर से वो उपर से सामान डालते हैं और दूसरी छोर से ग्रहाक अपना सामान ले लेते हैं इस दोरान पढ़ाई के खेतर में भी कई अलग-अलग इनोवेशन, सिक्षकों और चात्रों ने मिलकर किये हैं ऑनलाइन क्लासिस, वीडियो क्लासिस उसको भी अलग-अलग तरीकों से इनोवेट किया जा रहा है कोरोना की वेक्सिन पर हमारी लेव्स में जो काम हो रहा है उस पर तो दुनिया भर की नजर है और हम सब की आशा भी किसी भी परिस्तिति को बदलने के लिए इच्छा सक्ति के साथ ही बहुत कुछ इनोवेशन पर भी निर्भर करता है हजारों सालों के मानुजात की यात्रा लगातार इनोवेशन से ही इतने आधुनेक दोर में पहुँची है इसलिए इस महामारी पर जीत के लिए हमारी विशेस इनोवेशन भी बहुत बड़ा आधार है साथियों कोरोना के खिलाफ लड़ाई का यह रास्था लंबा है एक ऐसी आपदा जिसका पुरी दुनिया के पास कोई इलाजी नहीं है जिसका कोई पहले का अनुभू भी नहीं है तो ऐसे में नई नई चुनवतियां और उसके करण परिशानियां हम अनुभू भी कर रहे यह दुनिया के हर कोरोना प्रभावी देश में हो रहा है और इसलिए भारत भी इससे अच्छुता नहीं है हमारे देश में भी कोई वर्ग ऐसा नहीं है जो कठिनाई में नहों परेशानी में नहों और इस संकट की सबसे बड़ी चोट अगर किसी पर पड़ी है तो हमारे गरीब मद्दूर स्रमीक वर्ग पर पड़ी है उनकी तकलीफ उनका धर्थ उनकी पीड़ा शब्दों में नहीं कही जा सकती हम में से कौन ऐसा होगा जो उनकी और उनके परिवार के तकलीफों को अनुभव न कर रहा हो हम सब मिलकर इस तकलीफ को इस पीड़ा को मांटने क प्रयास कर रहे हैं पूरा देश प्रयास कर रहा है हमारे रेलिवे के साथ ही दिन रात लगे हुई है केंद्र हो राज्य हो स्थानिय स्वराज की समस्ताय हो हर कोई दिन रात महनत कर रहे हैं जिस प्रकार रेलिवे के कर्मचारी आज जुटे हुए हैं वे भी एक प्रकार स अग्रिम पंक्ति में खड़े कॉरोना वारियर्स ही हैं लाखों स्रमिकों को ट्रेनों से और बसों से स्वर्ख्षित ले जाना उनकी खाने भीने की चिंता करना हर जिल्ले में कॉरंटाइन केंद्रों की व्यवस्था करना सभी की टेस्टिंग चैक अप उपचार की व्यवस् प्राथियों जो द्रश्य आज हम देख रहे हैं इससे देश को अतीत में जो कुछ हुआ उसके अवलोकन और भविश्च के लिए सीखने का आउसर भी मिला है। उस पुर्वी हिस्से का विकास भहुत आवश्यक है। पुर्वी भारत के विकास से ही देश का संतुलित आर्थिक विकास संभव है। पुर्वी हावश्यक हो गया है। और हम लगातार उस दिसा में आगे बढ़ रहे हैं। जैसे कहीं स्थमीकों की स्किल मैपिंग का काम हो रहा है। कहीं स्टार्ट अप्स इस काम में जूटे हैं। कहीं माइगिरेशन कमिशन बनाने की बात हो रही है। इसके अलावा केंद्र सरकार ने अभी जो फैसले लिये हैं। उससे भी गाउं में रोजगार, स्फ़रोजगार, लगुद्यों को से जुड़ी विसाल संभावनाय खुली हैं। इस फैसले इन स्थित्यों के समाधान के लिए हैं। आत्म निर्भर भारत के लिए हैं। अगर हमारे गाउं आत्मनिर्भर होते हमारे कस्बे हमारे जीले हमारे राज्य आत्मनिर्भर होते तो अनेक समस्याओं ने वो रूप नहीं लिया होता जिस रूप में वो आज हमारे सामने खड़ी है लेकिन अंधेरे से रोशनी की और बढ़ना मानव स्वभाव है तमाम चुनोतियों के बीश मुझे खुशी है कि आत्म निर्भर भारत पर आज देश में व्यापक मन्थन शुरू हुआ है लोगों ने अब इसे अपना अभियान बनाना शुरू किया है इस मिशन का नेत्रुत्व देश वासी अपने हाथ में ले रहे है बहुत से लोगों ने तो ये भी बताया है कि उन्होंने जो जो सामान उनके इलाके में बनाये जाते हैं उनके पूरी लिश्ट बना गी है ये लोग अब इन लोकल प्रोडक्स को ही खरीद रहे है और वोकल्फ और लोकल को प्रमोड भी कर रहे है मेकिन इंडिया को बढ़ावा मिले इसके लिए सब कोई अपना अपना संकल्प जटा रहा है बिहार के हमारे एक साथी स्रिमान हिमान स्वी ने मुझे नमो एप पर लिखा है कि वो एक ऐसा दिन देखना चाहते हैं जब भारत विदेश से आने वाले आयात को कम से कम कर दे चाहे पैट्रोल, डिजल, इंधन का आयात हो, इलेक्ट्रोनिक आइटम्स का आयात हो, यूरिया का आयात हो, या फिर खाद्य तेल का आयात हो मैं उनकी भावनाओं को समत्ता हूँ, हमारे देश में कितनी ही ऐसी चीजे बहार से आती हैं जिन पर हमारे इमानदा टेक्सपेर्स का पैसा खर्च होता है, जिनका वीकल्प हम आसानी से भारत में तयार कर सकते हैं असम के सुधित ने मुझे लिखा है कि वो महिलाओं के बनाये हुए लोकल बैंबू प्रोडक्स का व्यापार करते हैं और उना जिताय क्या है कि आने वाले दो वर्ष में वे अपने बैंबू प्रोडक्स को एक ग्लोबल ब्रैंड बनाएंगे मुझे पुरा भरोसा है आत्म निर्भर भारत अभ्यान इस दसक में देश को नई उंचाही पर ले जाएगा मेरे प्यारे देश्वासियों कोरोना संकट के इस दौर में मेरी विश्व के अने एक नेताओं से बात्चित हुई है लेकिन मैं एक सिक्रेट जुरूर आज बताना चाहूंगा विश्व के अनेक नेताओं की जब बात्चित होती हैं तो मैंने देखा इन दिनों उनकी बहुत ज़्यादा दिल्चस्पी योग और आयुरुवेद के सबन में होती है कुछ नेताओं ने मुझसे पूछा कि कोरोना के इस काल में यह योग और आयुरुवेद कैसे मदद कर सकते हैं साथियों अंतराश्टी योग दिवस जल्द ही आने वाला है योग जैसे जैसे लोगों के जीवन से जुड़ रहा है लोगों में अपने स्वास को लेकर जागरुकता भी लगातार बढ़ रही है अभी कोरो लोगों ने योग और उसके साथ साथ अरुवेद के बारे में और जादा जानना चाहा है उसे अपनाना चाहा है कितने ही लोग जिन्नों ने कभी योग नहीं किया वे भी या तो ओनलाइन योग क्लास से जुड़ गए हैं या फिर ओनलाइन वीडियो के माद्यम से भी में योग, कम्यूनिटी, इम्यूनिटी और यूनिटी सब के लिए अच्छा है। साथियों कोरोना संकट के इस समय में योग आज इसलिए भी जाद आहम है क्योंकि ये वाइरस हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को सबसे अधाईक प्रभावित करता है। योग में तो रेस्पिरेटरी सिस्टिम को मजबूत करने वाले कई तरह के प्राणायम है जिनका असर हम लंबे समय से देखते आ रहे हैं। ये टाइम टेस्टिड टेक्निक्स हैं जिसका अपना आलग महत्व है। कपाल भाती और अनुलोम बिलोम प्राणायम से अधिकतर लोग परिचित होंगे। लेकिन बस्त्रिका, शितली, ब्रहामरी जैसे कई प्राणायम के प्रकार है जिसके अनेक लाब भी है। वैसे आपके जीवन में योग को बढ़ाने के लिए आयुष मंत्राले ने भी इस बार एक अनोखा प्रयोग किया है। आयुष मंत्राले ने माई लाइफ, माई योग नाम से अंतराष्टिय वीडियो ब्लॉग उसकी प्रतियोगीता शुरू किया है। भारती नहीं पूरी दुनिया के लोग इस प्रतियोगीता में हिस्सा ले सकते हैं। इसमें हिस्सा लेने के लिए आपको अपना तीम मिनिट का एक वीडियो बना करके अप्रोड करना होगा। इस वीडियो में आप जो योग या आशन करते हुए वो करते हुए दिखाना है और योग से आपके जीवन में जो बढ़लाव आया है उसके बाले में भी बताना है। मेरा आपसे अनुरोध है आप सभी इस प्रतियोगीता में अवश्य भाग लें और इस नए तरीके से आंतर राष्ट्य योग दिवस में आप हिस्सेदार बनिये। साथियों हमारे देश में करोडो करोड गरीब दसकों से एक बहुत बड़ी चिंता में रहते आए हैं। अगर बिमार पढ़ गए तो क्या होगा। अपना इलाज कराएं या फिर परिवार के लिए रोटी की चिंता करें। इस तकलीब को समझते हुए हैं। इस चिंता को दूर करने के लिए ही करीब डेड़ साल पहले आईश्मान भारत योजना शुरू की गई थी। कुछी दिन पहले आईश्मान भारत के लाभारतियों की संख्या एक करोड के पार हो गई है। एक करोड से जादा मरीज मतलब देश के एक करोड से अधिक परिवारों की सेवा हुई है। करती होने के बाद इलाज के लिए पैसे देने पड़ते हैं। इनका मुप्त इलाज नहीं हुआ होता तो उन्हें एक मुटा मुटा अंदाज है। करीब करीब 14,000 करोड रुपिय से भी जादा अपनी जेव से खर्च करने पड़ते हैं। आउश्मान भारत योजना ने गरीबों के पैसे खर्च होने से बचाए हैं। मैं आउश्मान भारत के सभी लाभारत्यों के साथ साथ मरीजों का उपचार करने वाले सभी डॉक्टरों, नर्सेश और मेडिकल स्टाप को भी बधाई देता हूँ। आउश्मान भारत योजना के साथ एक बहुत बड़ी विशेस्ता पॉर्टेबिलिटी की सुविधा भी है। इस योजना के कारण किसी खेत्र में जहां स्वास्त की ववस्ता कमजूर है, वहां के गरीब को देश के किसी भी कौने में उत्तम इलाज करानी की सहुलियत मिलती है। साथियों, आप ये जानकर हेनार रह जाएगे कि एक करोण लाभार्थियों में से असी प्रतिशत लाभार्थी देश के ग्रामीन इलाकों के हैं। इन में भी करीब करीब 50 प्रतिशत लाभार्थी हमारी माताएं, बहने और बेटियां हैं। इन लाभार्थियों में जादातर लोग ऐसी बिमारियों से पिडित थे जिनका इलाज सामान्य दवाओं से संभव नहीं था। इन में से 70 प्रतिशत लोगों की सरजरी की गई हैं। आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी तकलिफों से इन लोगों को मुक्ति मिली है। मडिपूर के चुरा चांदपूर में 6 साल के बच्चे केलेन सांग उसको भी इसी तरह अविश्मान योजना से नया जीवन मिला है। केलेन सांग को इतनी छोटी उम्र में ब्रेन की गंभीर बिमारी हो गई। इस बच्चे के पिता दिहडी मद्दूर है और मां बुनाई का काम करती है। ऐसे में बच्चे का इलाज कराना बहुत कठीन हो रहा था। लेकिन आविश्मान भारत योजना से अब उनके बेटे का मुप्ति इलाज हो गया है। कुछ इसी तरह का अनुभव पुडी चेरी की अमुर्था वल्ली जी का भी है। उनके लिए भी अविश्मान भारत योजना संकट मोचक बन कर आई है। अमुर्था वल्ली जी के पती की हार्ट एटेक से दुखत मुर्ति हो चुकी है। उनके 27 साल के बेटे जीवा को भी हार्ट की बिमारी थी। डॉक्टर्स ने जीवा के लिए सर्जेरी की सलहा दी थी। लेकिन दिहारी मद्दूरी करने वाले जीवा के लिए अपने खर्ट से इतना बड़ा अपरशन करवाना संभवी नहीं था। लेकिन अमूर्था वली ने अपने बेटे का अविश्मान भारत योजना में रेजिस्ट्रेशन करवाया और नव दिनों बाद बेटे जीवा के हार्ट के सर्जेरी भी हो गई। साथियों मैंने आपको सिर्फ तीन चार गटनाओं का जिक्र किया। आउश्मान भारत से तो ऐसे एक करोड से अधिक कहानिया जुड़ी हुई है। ये कहानिया जीते जागते इंसानों की है। दूख तकलीप से मुक्त हुए हमारे अपने परिवार जनों की है। आप से मेरा आग्रह है। कभी समय मिले तो ऐसे व्यक्ति से जरूर बात करिएगा जिसने आउश्मान भारत योजना के तहट अपना इलाज कराया हूँ। आप देखेंगे कि जब एक गरीब बिमारी से बहार आता है तो उसमें गरीबी से लड़ने की भी थाकत नजर आने लगी है। और मैं हमारे देश के इमानदार टैक्सपेर से कहना चाहता हूँ। आईश्मान भारत योजना के तहट जिन गरीबों का मुप्तेलाज हुआ है। उनके जीवन में जो सुख आया है। संतोश मिला है। उस पुन्य के असली हकदार आप भी है। हमारा इमानदार टैक्सपे और भी इस पुन्य का हकदार है। मेरे प्यारे देश्वासियों एक तरफ हम महामारी से लड़ रहे हैं तो दूसरी तरफ हमें हाल में पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में प्रकृतिक आपदा का भी सामना करना पड़ा है। पिछले कुछ हपतों के दोरान हमने पश्चि साथ का जाय जा लेने के लिए मैं पिछले हपते और पश्चिम मंगाल गया था। पश्चिम मंगाल और और ओड़िसा के लोगों ने जिस हिम्मत और बाहतुरी के साथ हालात का सामना किया है। प्रसौशनी है। संकट की इस गड़ी में देश भी हर तरह से वहां के लोगो प्रस के हमले से प्रभावित हुए है। इन हमलों ने फिर हमें याद दिलाया है कि छोटा सा जीव कितना नुक्सान करता है। टिड़ी दल का हमला कई दिनों तक चलता है। बहुत बड़े क्षेत्र पर इसका प्रभाव पड़ता है। भारत सरकार हो, राज्य सरकार हो, प्रसासन भी इस संकट के नुक्सान से बजने के लिए किसानों के मदद करने के लिए आधुनिक संसाधनों का भी उप्योग कर रहा है। नए नए आविश्कार के तरब भी ध्यान दे रहा है। और मुझे विश्वास है कि हम सब मिल करके हमारे कृषिक शेत्र पर यह को पूरी दुनिया विश्व परियावरन दिवस मनाएगी। विश्व परियावरन दिवस पर इस साल की थीम है बायो डायवर्सिटी याने जैव विवीदिता वर्तमान परिस्तितियों में यह थीम विशेस रुपसे महत्वपूर्ण है। लोगडाउन के दोरान पिछले क विदिता को जैव विवीदिता को करीब से देखने का आउसर भी मिला है। आज कितने ही ऐसे पक्षी जो प्रदुशन और सोर सरावे में ओजल हो गए थे सालों बाद उनकी आवाज को लोग अपने घरों में सून रहे हैं। अनेक जगहों से जानवरों के उनमुक्त विच इस चरण की खबरे भी आ रही है। मेरी तरह आपने भी सोशल मिडिया में जरूर इन बातों को देखा होगा पढ़ा होगा। । बहुत लोग कह रहे हैं लिख रहे हैं तस्वीरे साजा कर रहे हैं कि वो अपने घर से दूर दूर पहाडिया देख पा रहे हैं। दूर जलती हुई रोश्नी देख रहे हैं, इन तस्विरों को देखकर कई लोगों के मन में ये संकल्प उठा होगा, क्या हम उन्द्रश्यों को ऐसे ही बना रह सकते हैं, इन तस्विरों ने लोगों को प्रकुरती के लिए कुछ करने की प्रेणा भी दिया है, नदियां सधा बिठाकर जीवन जीने की प्रेना ले सकते हैं मेरे प्यारे देशवासियों हम बार-बार सुनते हैं जल है तो जीवन है जल है तो कल है लेकिन जल के साथ हमारी जिम्मेवारी भी है वर्षा का पानी बारिस का पानी यह हमें बचाना है एक एक बूंद को बचाना है गाउं गाउं वर्षा के पानी को हम कैसे बचाएं परंपरा के बहुत सरल उपाय है उन सरल उपाय से भी हम पानी को रोक सकते हैं पाच दिन साथ दिन भी अगर पानी रुका रहेगा तो धरती मा के पास बुझाएगा पानी फिर जमिन में जाएगा वही जल जीवन की शक्ति बन जाएगा और इसलिए इस वर्षारूतु में हम सब का प्रयास रहना चाहिए कि हम पानी को बचाएं पानी को समुरक्षन करें मेरे प्यारे देश्वासियों स्वच्छ परियावरन सीधे हमारे जीवन हमारे बच्चों के भविश का विशा है इसलिए हमें व्यक्तिकत स्तर पर भी इसकी चिंता करनी होगी मेरा आप से अनुरोध है कि इस परियावरन दिवस पर कुछ पेड अवश्च लगाएं और प्रकूति की सेवा के लिए कुछ ऐसा संकल्प अवश्च ले जिससे प्रकूति के साथ आपका हर दिन का रिस्ता बना रहे है हाँ गर मी बढ़ रही है इसलिए पक्षियों के लिए पानी का इंतिजाम करना मद भूलिएगा साथियों हम सब को ये भी ध्यान रखना होगा कि इतनी कठीन तपशा के बाद इतनी कठिनाईयों के बाद देश ने जिस तरह हालत सा भाला है उसे बिगडने नहीं देना है हमें इस लड़ाई को कमजोर नहीं होने देना है हम लापरवा हो जाएं सावधानी छोड़ दें ये कोई विकल्प नहीं है कोरोना के खिलाब लड़ाई अब भी उतनी ही गंबीर है आपको आपके परिवार को कोरोना से अभी भी उतना ही गंबीर खत्रा हो सकता है हमें हर इनसान की जिन्गी को बचाना है इसलिए दोगज की दुरी चहरे पर मास्क हाथों को धोना इन सब सावधानियों का वैसे ही पालन करते रहना है जैसे अभी तक करते आये हैं मुझे पुरा विश्वास है कि आप अपने लिए अपनों के लिए अपने देश के लिए ये सावधानी जुरूर रखेंगे इसी विश्वास के साथ आपके उत्तम स्वास के लिए मेरी हारदिक शुपकामना है अगले मेने फिर एक बार मन की बात अनेक नए विश्वास के साथ जुरूर करेंगे धन्यवाद जुरूर करेंगे